कमर का दर्द जो कमर से शुरू होके तेज़ी तक के पैरों तक के जाता है, इस प्रॉब्लम को यूजुअली कहते हैं SCIATICA. वैसे तो हर प्रॉब्लम, हर कमर का दर्द जो पैरों तक के जाता हो ये ज़रूरी नहीं है SCIATICA हो, लेकिन कई लोग ये समझ लेते हैं कि शायद ये SCIATICA का प्रॉब्लम होगा। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या होता है SCIATICA और इसका ट्रीटमेंट क्या होता है। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में अंत तक के। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है फिजियोथेरेपिस्ट मेघना दवे और आप सभी का हार्दिक स्वागत है HealthQ हिंदी चैनल में। ये एक हेल्थ अवेयरनेस चैनल है जहां हमारा उद्देश्य है कि हम आपको मोटिवेट कर सके आपके हेल्थ के प्रति, ताकि आप आपकी सारी हेल्थ प्रॉब्लम से जल्द से जल्द ठीक हो सके। हम लेके आते हैं नए हेल्थ रिलेटेड वीडियोस हर बुधवार को, तो ज़रूर से इस चैनल को SCIBSCRIBE कर दीजिए और उस बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा जब भी हम कोई नया वीडियो लेके आते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। SCIATICA का नाम शुरू होता है सियाटिक नर्व से। ये एक ऐसी नस है जो हमारे कमर के जो मनके होते हैं वहां से शुरू होती है और पैरों तक के जाती है। जब भी इस नस पे दबाव आता है और उसके वजह से जो सिम्टम्स पैदा होते हैं, प्रॉब्लम को SCIATICA कहते हैं। SCIATICA का जो नस है ये तीन हड्डी या मनकों के लेवल पे दबाव पड़ने के वजह से होती है। ये है एल फोर, एल फाइव और एस वन। सियाटिक नर्व एक बहुत मोटी सी नस होती है और जब इस पे दबाव पड़ता है तो काफ़ी सारे मांसपेशियों को ये साथ में लेके प्रॉब्लम क्रिएट करना शुरू करती है। तो कब कहा जाता है कि पेशेंट को SCIATICA का प्रॉब्लम है? जब भी पेशेंट का दर्द कमर से शुरू होके पैरों तक के जाता है, स्पेशली जो पीछे का जो पैर का हिस्सा है वहां से जाता है, तब उसको SCIATICA पेन कहते हैं। अगर आपका पैरों का दर्द कमर से शुरू होके पैर के आगे के हिस्सों में होता है तो वो SCIATICA प्रॉब्लम नहीं है। ये एक बहुत बड़ा डिफ्रेंशिएटिंग फैक्टर है और बहुत सारे कारण हो सकते हैं SCIATICA के या कोई और भी पैरों में जाने वाले दर्द के। इसलिए ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है कि अगर आपको कमर का दर्द है जो पैरों में जा रहा है तो ज़रूर से आप अपने डॉक्टर की सलाह लें, उनसे मशवरा लें, जानिए कि आपका कमर का दर्द क्यों हो रहा है। वैसे ये SCIATICA की प्रॉब्लम तीन बेसिक कारणों की वजह से होती है। एक सबसे पहली प्रॉब्लम है, इसको मेडिकल टर्म्स में हर्निएटेड डिस्क कहते हैं और कई लोग इसको स्लिप डिस्क के प्रॉब्लम के नाम से भी जानते हैं। इसमें क्या होता है, जो हमारे मणके होते हैं, दोनों मणकों के बीच में गद्दी का एक सपोर्ट होता है। जब भी ये गद्दी के अंदर का जो फ्लूइड या पानी है ये बाहर निकलने लगता है तो ये नस को दबाने लगता है, जिसके वजह से SCIATICA का प्रॉब्लम होता है। दूसरा कारण है जिसके वजह से SCIATICA का प्रॉब्लम हो सकता है वो है एज रिलेटेड। जब स्पॉन्डिलाइटिस, लंबर स्पॉन्डिलाइटिस का प्रॉब्लम हो तो छोटे-छोटे हड्डी के हिस्से बाहर निकलने लगते हैं, ये नुकीले होते हैं। और ये जो छोटे-छोटे हड्डी के हिस्से हैं जिसको मेडिकल टर्म्स में बोन स्पर्स कहा जाता है, जब ये नस को दबाते हैं तब पेशेंट को दर्द महसूस होता है जो कमर से लेके पूरे पैरों तक के जाता है। और तीसरा कारण है, इसको कहते हैं लंबर कैनाल स्टेनोसिस, जिसमें जो आपकी जो स्पाइनल कॉर्ड के जाने की जो जगह होती है, जो हमारे मनकों की हड्डी के बीच में की, इसका जो डायामीटर होता है या फिर इसकी जो विड्थ होती है ये कम हो जाती है। जो स्पाइनल कॉर्ड जो जहाँ से जा रहा है वो एरिया बहुत छोटा हो जाता है, तब ये नस दबती है और उसके वजह से भी दर्द होता है। अब बात करते हैं ट्रीटमेंट की, क्या-क्या ट्रीटमेंट ऑप्शन है। वैसे SCIATICA का प्रॉब्लम एक लंबे दौर तक के चलने वाला प्रॉब्लम है। ये सारा निर्भर करता है नस किस लेवल पे दब रही है। अगर नस पे जो दबाव है वो कम पड़ रहा है या फिर जिस कारण से ये दबाव पड़ रहा है वो कारण अगर ठीक किया जा सकता है तो बहुत जल्दी SCIATICA का प्रॉब्लम ठीक हो सकता है। लेकिन कई लोगों को ये बहुत लंबे देर तक इसलिए चलती है क्योंकि इस नस पे दबाव बार-बार पड़ते रहते हैं, इसीलिए जो इसका ट्रीटमेंट भी है वो उसी के बेसिस पे या फिर उसी के आधार पे डिसाइड किया जाता है। अगर आप देखें ओवरऑल तो ट्रीटमेंट ऑप्शन ये है, पहली फिजियोथेरेपी, दूसरी मेडिकल मैनेजमेंट यानी दवाइयों की मदद से ट्रीटमेंट होना, तीसरी ऑल्टरनेटिव थेरेपीज और चौथी सर्जरी। फिजियोथेरेपी सबसे ज़्यादा पॉपुलर है SCIATICA पेन मैनेजमेंट के लिए और अधिकतर पेशेंट को फिजियोथेरेपी और कंजर्वेटिव मेथड जैसे मेडिसिन और इन सब का जब साथ में ट्रीटमेंट लेते हैं तो उनको काफ़ी फ़र्क महसूस होता है और ये अपनी दिनचर्या आराम से बिता सकते हैं। जिन पेशेंट्स में ये सारी चीज़ें काम नहीं करती हैं और वो एक्सट्रीम केसेस में सर्जरी को ऑप्ट किया जाता है। अब बात करते हैं फिजियोथेरेपी की। फिजियोथेरेपी में क्या किया जाता है, तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है फिजियोथेरेपी में SCIATICA पेन मैनेजमेंट के लिए वो है एक्सरसाइजेस। एक्सरसाइजेस मांसपेशियों की ताकत को बढ़ाए रखती है और लचक को बनाए रखती है, जिसके वजह से जो प्रेशर आना चाहिए नस पे वो कम से कम आता है और जो हमारे कमर के मसल्स है, पैरों के मसल्स है, ये बहुत अच्छे से हमारे मनकों को सपोर्ट दे सकते हैं। दूसरी चीज़ जो यूज़ करते हैं कॉमनली वो है हॉट फर्मेंटेशन, कोल्ड फर्मेंटेशन, यानी गर्म पानी का सेक और ठंडे पानी का सेक। जब भी दर्द ज़्यादा है या तुरंत उठा हुआ दर्द है, ऐसे दौरान ठंडे पानी का सेक को प्रेफर किया जाता है। जब आपका दर्द थोड़ा पुराना है, 48 घंटे से ऊपर का दर्द है, तब हॉट फर्मेंटेशन यानी गर्म पानी की सिकाई की जाती है। तीसरी चीज़ है, इसको कहते हैं इलेक्ट्रोथेरेपी मोडालिटीज। इलेक्ट्रोथेरेपी में मशीन्स का इस्तेमाल किया जाता है, इसमें करंट, अल्ट्रासाउंड वेव्स, लेज़र ऐसी चीज़ों का यूज़ किया जाता है जो इस मसल्स के आसपास होने वाले इन्फ्लेमेशन या नस के आसपास होने वाले इन्फ्लेमेशन को कम करने में मदद करता है और मसल्स को रिलैक्स भी करता है, जिस, जिसके वजह से दर्द में काफ़ी हद तक के आराम मिलता है। अगर रीसेंट एडवांसेस की बात करें तो आजकल फिजियोथेरेपिस्ट कपिंग थेरेपी या कपिंग टेक्निक का भी यूज़ करते हैं। कपिंग वैसे तो बहुत पुरानी ओल्ड ट्रेडिशनल मेथड है बैक पेन मैनेजमेंट के लिए, लेकिन अब ये एक साइंटिफिक रूप ले रही है। काफ़ी रिसर्च हो रहा है इस एरिया में कि कैसे कपिंग थेरेपी हेल्प कर सकती है और ये काफ़ी पेशेंट्स को मददगार भी साबित होती है। और जो और एक नई थेरेपी अभी आई है, वैसे तो नहीं कहूँगी कि ये अभी आई है, ये भी बहुत सालों से चलती आ रही है, लेकिन धीरे-धीरे इसकी पॉपुलैरिटी बढ़ती जा रही है और वो है ड्राई नीडलिंग। ड्राई नीडलिंग में नीडल्स की मदद से जो ट्रिगर पॉइंट्स होते हैं या फिर जो जो पॉइंट्स जहाँ पे नस ज़्यादा दब रही है या मसल्स बहुत टाइट हो गए हैं, उसमें रिलैक्सेशन लाया जा सकता है। ये भी बहुत एक्सपीरियंस फिजियोथेरेपिस्ट होते हैं, वो इस प्रैक्टिस को फॉलो करते हैं।
और इसलिए बहुत ज़रूरी है फिजियोथेरेपिस्ट जो सर्टिफाइड है ड्राई नीडलिंग के लिए, उन्हीं के पास ये ट्रीटमेंट कराई जाती है। अब बारी आती है मेडिकल मैनेजमेंट की। तो मेडिकल मैनेजमेंट में सबसे पहले ओवर द काउंटर मेडिकेशन यानी कि anti inflammatory medicine, pain killer, इन सब चीज़ों का यूज़ किया जाता है। कई बार कैल्शियम और विटामिन सप्लीमेंट्स भी डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब करते हैं। और इसके साथ साथ अगर दर्द फिजियोथेरेपी की मदद से नहीं कम हो रहा है तो steroid injection, nerve blocks, epidural blocks, ये सारी जो नई मेथड्स है ये एनेस्थेशियोलॉजिस्ट, स्पेशली पेन स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स होते हैं, ये फॉलो करते हैं। अब बारी आती है अल्टरनेटिव मेडिसिन की। अल्टरनेटिव मेडिसिन में आता है योगा, एक्यूपंक्चर, हिप्नोथेरेपी, आयुर्वेदा। ये सारी मेडिसिन्स भी काफ़ी ज़्यादा रिसर्च कर रही है back pain, sciatica back pain management के लिए। अब जब ये सारे ट्रीटमेंट्स काम नहीं कर रहे हैं और पेशेंट को बिल्कुल भी दर्द में फ़र्क नहीं पड़ रहा है और जो नस का दबाव है ये बहुत ज़्यादा बढ़ गया हो, ऐसे दौरान फिर सर्जरी को ऑप्शन में रखा जाता है। तो दोस्तों ये था एक ओवरव्यू SCIATICA के बारे में। आगे के वीडियोस में हम डीप में बात करेंगे फिजियोथेरेपी रिलेटेड कैसे SCIATICA के जो दर्द है उसको मैनेज किया जा सकता है। तो बने रहिए मेरे साथ HealthQ हिंदी चैनल में, इस चैनल को SCIBSCRIBE करके। और आपको तो पता ही है आपको आगे क्या करना है। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने परिवारजनों के साथ या मित्रों के साथ जिनको आपको लगता है कि ये वीडियो काम आएगा। अगर आपको ये वीडियो नहीं भी अच्छा लग रहा है तो डिसलाइक का बटन है उसको भी दबाइए, इससे मुझे पता चलेगा कि आपको हमारे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं या नहीं। और SCIBSCRIBE कर दीजिए। तो आशा करती हूँ मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।